प्रोफिसर मनोज छा शुक्रिया मैडम शुक्रिया आपके वहां होने के लिए भी बस मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहूंगा कि इतिहास में संसदिय लोकतंत्र के इतिहास में ऐसे च्छणा आते हैं जब ये कहना मुश्किल हो जाता है जो मीडिया के लोग पूछते हैं बाहर आइस और नोस ये मसला येस और नो का नहीं है मानियव सभापती जी ये मसला हमारे देश की तारीख से जुरा हुआ है ये मसला इस बात से जुड़ा हुआ है जो पृधान मंत्री जी ने अभी बीते दिनों सेंट्रल हॉल में कहा था क्यानवस बड़ा होगा आकृती बड़ी होगी बड़ा क्यानवस है लेकिन आकृती छोटी गड़ी जा रही है और ये इतिहास स्मरन करेगा ये मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ अब नारी शक्ती वंदन अधिनियम मुरी तु समझ में नहीं आया कि ये लेजिसलेशन है या किसी तरह का धार्मी की गरंथ की एक उसका सिर्शक है क्योंकि बच्पन से पढ़ता आया इस देश में जब आपकी सरकार बीजेपी की सरकार नहीं थी जत्र नार्यस्तू पुजियन ते रमंते तत्र देवता पता नहीं देवता रमं करते हैं की नहीं लेकिन हमने इस लोग के बावजूद महलाओं का मॉलस्टेशन देखा घरे लुहिंसा देखी सबसे ज़्यादा रेप परिवार नम की संस्ता में देखा जिसका आकड़ा खुद सरकार देती है तो मुझको लगता है ये जो विरोदाबासी चडितर है हमारे देश का इस विरोदाबासी चडितर पर भी बात होनी चाहिए आज काफी सारी महलाएं हैं पत्रकार भी इस दर्शक दिरगा में इनको भी ये कहना चाहता हूँ कि हमारे कुछ सरोकार है इस देश में ऐसा नहीं चल सकता कि एक तरफ ये शलोक पढ़ा जाए और दूसरी तरफ हम उस जुबान को छोड़ दे जो संबिधान से आती है मैडम संबिधान राइट्स की बात करता है अधिकार की हमारी वोकैबलरी को क्या होता जा रहा है अधिकार दया की श्रेनिम नहीं आएगा लेकिन पूरा का पूरा जो टेक्स्चर देखता हूँ वो दया की श्रेनिम बात होती है अधिकारों की बात कभी दया से नहीं होगी मानिये डेप्रिचेरमन माम चेरपरसन माम सौरी As per The Delimitation Commission 2008 जार आठ हमारे पास जो सीट्स हैं 412 जेनरल सीट्स 84 84 सीज 47 सीज अब हम क्या कर रहे हैं इस बिल के मादियम से 84 और 47 के अंदर वन थर्ड कर रहे हैं क्या यह अन्याय नहीं है एक्जिस्टिंग सीट्स में नहीं जो 33 परसंट आ रहा है उसके अंदर जिसका आकड़ा अभी के हिसाब से 136 सीट बैठता है उसमें SC, ST और OBC की वेवस्ता हो क्योंकि देखिए मैं आपके मादियम से कहूं हर महिला के को बहुत मुश्किल से आगे बढ़ना पड़ता है यह आप भी जांकिए और खास करके पिछडे वर्गों की महलाएं अनुसची जाती जन जाती की महलाएं उनका डेप्रिवेशन और वलनेरिबिलिटी बाकियों से जादा होती हैंड होल्डिंग करने के लिए कोई नहीं होता है हैंड होल्डिंग करने के लिए कोई नहीं होता है अगर आप पहुँची तो बिना हैंड होल्डिंग के लेकिन उन पिछरी जाती की महलाओं का क्या जिनके हैंड होल्डिंग के लिए ना हमारे धर्म गरंतों म कोई ब्यवस्ता है रिटॉरिकली हम कुछ भी कह दें मेरा सिर्फ आपके माध्यम से कहना होगा कि हमारी पार्टी आज मैं स्मरन कर रहा हूं हमारे राष्ट्रिया ध्यक्ष लालु प्रसाद यादव जी भगवतिया देवी कई लोग जानते होंगे पत्थर तोरने वाली महिल देवी आप आई वो इसलिए नहीं आप आई कि हम आपको दोश नहीं देते हैं हमारी वेवस्ताए संवेदन शुन्य है मैं तो आग्रह करूंगा तमाम सात्यों को आप किसी भी दल में हो आज एक बार उससे बाहर निकल करके सोचिए यह इतिहासिक च्छन सचमुच इतिहा को ब्यापक कैन्वस पर देखा जो प्रधानमंत्री जी कहता है और प्रधानमंत्री जी कि कस्रीयों और करनी में फासला नहीं होना चाहिए कि बड़े दूर फासले पे लोग खडए हैं अत्ये पिछडी जातियों के लोग मैड़म आप अगर आपके माध्यम से मेरी बात प चाहिए इसलिए मैंने कहा समर्थन विरोध नहीं आज भी मौका है इसको सेलेक्ट कमिटी में भेज करके SCST और OBS को इंकॉर्पोरेट किया जाए नहीं आज आज आप हम नहीं करेंगे हम इतिहासी गुनहगार होंगे मैं यकीन के साथ कहता हूँ बाहर लोग वाच कर रहे हैं कहेंगे कि तुमने क्या किया यह बिवस्ता ऐसे नहीं बदली जाती है तो मैं आपसे आगरा करूंगा आपके माध्यम से कि अपने दाइरों से अलग हो करके आप जब OBS की बात करते हैं तो यह रेटारिक से आगे यह जो फरक हमारे इसमें आ रहा है इसे कई तरह के विरोधाभास का जन्म हो रहा है मादम चेरपरसन मैं आपको कहूँ कि कोटा भी दिन कोटा की जब हम बात करते हैं तो उसमें एक तर्म आता है जो एक अमेरिकन सिविल राइट एक्टिविस ने 89 में दिया इंटर्सेक्शनालिटी का मतलब होता है कि हम हर लेयर की एजन्सीज और उसके अंदर की क्या विधाये हैं उसके आधार पर अपना चड़ित्र एफ़मेटिव एक्शन प्रोग्राम को ये देखना होगा जो खास करके वंचित समाज की महिला आए हैं मैं उनके बारे में कहूं आपको एक बार अपना नजरिया साफ करना होगा अगर चश्मा लगाती है सरकार धूप का चश्मा नहीं अगर सचमुच का चश्मा लगाती है तो उसके पावर बदलिए उसको साफ करिए और ये तै करिए कि आज जब हम यहां से उठें तो एक कमिटमेंट दें OBC वर्क को और ये मैं बार बार दूरा रहा हूँ कि 33% को एक्जिस्टिंग में मत इंकॉर्परेट कीजिए इच शुड़ बी सेपरेट नई विवस्था में नया 33% विदाउट टचिंग सेज यह करिएगा तो करंतिकारी कदम होगा अकसर हम लोग अपने प्रिविलेजेस को नहीं देखते हैं मेरा सरनेम एक प्रिविलेज है नीरज भाई का सरनेम एक प्रिविलेज है हमारे सरनेम ने हमें प्रिविलेज दिया है उन सरनेम को देखिए जिनके पास यह प्रिविलेज नहीं है मैं ये कहना चाहरा हूँ मैं ये कहना चाहरा हूँ कि प्रिविलेज का जो ब्याकरन है वो खत्मी नहीं हो रहा है मैंने पहले भी सदन में कहा था कि इस देश में शायद दर इस नाथिंग इन नेम बट एवरिटिंग इस देर इन दर सर नेम उनके संगर्ष उनका जीवन कठिन लगातार होता जाता है और एक एतिहासिक तर्थे बताओं 31 में बिगम शेहनवाज और सरोजनी नाइडू ने सम्विधान बनने से बहुत पुर्व इक्वल रिप्रिजेंटेशन की बात की थे हम कहे को अटके पढ़े हैं 33 पर मेरे तो समझ में नहीं आ रहा है कि 33 के साथ क्या रिष्टा है हमारा ये 50 क्यों नहीं हो सकता ये 55 क्यों नहीं हो सकता आपका पूरा का पूरा वर्ग चरीतर बदल जाएगा आप नहीं चाहते हैं कि भगवतिया देवी यहाँ है उनको ये भरोसा दिलाआ जाए कि ऐसी कोई चीज आगे नहीं होगी सब के लिए खुलेगा आपकी ये जो नई पारलेमेंट है हमारी ये रंगी जादा होगी इंद्र धनुस में कई रंग होते हैं हम ये कौन सा बिलार हैं जिसमें ब्लैक और वाइट के बाद शेड्स ऑफ ग्रे भी नहीं है अगर हमारा अउदेश डिपेंडिंग अफ डिमाकरिसी है तो कदम उस दिशा में बढ़ाने होंगे मैंने पहले भी कहा था कि 2010 में हमारा रिप्रेजेंटेशन देखिए उसमें हमने SCST, OBCs and Minorities की बात की थी और हम इसलिए नहीं कर रहे हैं हम चाहते हैं कि वर्ग चरीतर बदले संसथ सचोंच में पृतिनिद्धिक की संस्था बने जिसमें सब के आकार हूँ सब की शकले हूँ ये नहो कि एक प्रभुत्व वर्ग का उस पर हमेशा उस पर उस पर चाप रहे अब रहे हैं कि अभी जातीगत जर्गना कल शाम के बाद मैंचेर परसन मैंचेर परसन अब मैं आपका एटेंशन चाहता हूँ कल शाम के बाद इस देश में लोग सब हमें बिल पास हुआ उससे ज़्यादा इस बात की चर्चा हो रही है OBC के साथ नाइसाफी हुई इस बात की चर्चा हो रही है कि जातीगत जर्गना पर क्यों ब्लॉक किया जा रहा है और मैं यह कह रहा हूँ हमारे CM वितिश जी और तेजस्वी जी डेप्टी CM उन्हें ने जातीगर सर्वेच्छन कराया 28 अगस्त को मेरे पास दोनों एफिडेविट है पहली एफिडेविट कोन लेके गए सरकार तुशार में तक हरे होते हैं सॉलिसिटर जेनरल यह कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट केनाट डू एइन एक्टिविटी लाइक सेंसस और एक्टिविटी अकिन टू सेंसस लेकिन शाम तक जब आपरोर होता है दूसरी एफिडेविट आती है कहती है गलती से वो परेग्राफ लग गया था सरकारें ऐसी गलतीयां नहीं करती हैं यह मानस करवाता है यह प्रेजिडिस्ट माइंड करवाता है मैंडम चेर परसन बस बस ज़्यादा नहीं लूँगा मैंने कई संसोधन दिये हैं मैडम चेर परसन मैंने कई संसोधन दिये हैं उन संसोधनों पर भी सरकार विचार करें हाथ जोड़के कहता हूँ आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा खिरदाय विशाल रखना चाहिए छोटे मन से आप ही के बड़े नेता कह गयते छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता कैनवास पे बड़ी लकिर खीचिये और मैं आखरी में एक बात कहके खतम करूँगा कि गले मिलकर गला दबाने की कोशिश घंप परसे एक मिनट एक कविता लेकर आया था उसके पहले गले मिलकर गला ना दबाईए और ये कविता पर के खतम करूँगा और जय हिंद बोल दूँगा ये ओम प्रकास बादिमीकी जी का है, इसमें जो प्रतीक हैं, वो किसी जाती भिशेश के लिए नहीं है, क्योंकि हम सब के अंदर एक ठाकुर है, जो न्यालेु में बैठा हुआ है, विश्यु विद्यालियु में बैठा हुआ है, संसत की दहलीज को, वो चेक करता है, तो कविता कुछ यूं है चूला मिट्टी का मिट्टी तालाब की तालाब ठाकुर का भूख रोटी की रोटी बाजरे की बाजार खेत का खेत ठाकुर का बैल ठाकुर का हल ठाकुर का हल की मूठ पर हतेली अपनी फसल ठाकुर की कुवा ठाकुर का पानी ठाकुर का खेत खलिहन ठाकुर के गली मुहल ले ठाकुर के फिर अपना क्या गाउं देश सहर और मैं फिर से क्लारिफाई करता हूं वो ठाकुर मैं भी हूँ वो ठाकुर संसद में हैं वो ठाकुर विश्विद्यालियों में हैं वो ठाकुर विधाइका को कंट्रोल करता है इस ठाकुर को मारो जो हमारे अंदर है जैहिन म जाहिन